तो भाई ऐसा कुछ सरफेस है, ताज़ी मिट्टी है, प्लॉट में अभी डलवाई है, गाड़ियों के लिए गैरेज बन रहा है। तो इस पे चलाएंगे हम आज Scorpio classic with upgraded suspension. जैसा कि आपको पता है मैंने एआरसी के सस्पेंशन डलवाए थे, ऑसम मेरा एक्सपीरियंस रहा ऑन रोड। तो देखो off roading जो नॉर्मल होती है वहाँ पे भी बहुत अच्छे से टैकल करता है, पता नहीं चलता आप खड्डों का, नॉर्मल जो स्पीड ब्रेकर होते हैं उस पर आराम से गाड़ी जाती है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल फील नहीं होता, लेकिन पहले के मुकाबले मैं कहूँगा 80% इसका फ़र्क पड़ा है। तो आज हम ये ताज़ी मिट्टी डलवाई है, देखते हैं पंगे लेके कैसा रिस्पॉन्स है इसका।
ਆਉਣਾ ਹੁਣ ਇਹ।
तो दोस्तों ये था छोटा सा टेस्ट मिट्टी पे। नेक्स्ट इसका पार्ट टू आएगा जिसमें हम प्योर off roading करेंगे। और उसके अलावा एक चीज़ मैं और आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप एआरसी सस्पेंशन डलवाने की सोच रहे हो अपनी mahindra scorpio classic या ओल्ड स्कॉर्पियो जो भी है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको स्टॉक टायर के साथ यूज़ करना। टायर कोई भी डलवा लो, मीन टू से जो टायर साइज़ है, जैसे इसमें आता है two thirty five sixty five R seventeen, क्योंकि जो सस्पेंशन की टेस्टिंग होती है, जो ट्यून होता है, वो टायर के हिसाब से, जो उसका डायमीटर उसी के हिसाब से होता है। अगर आपको फिर भी बिल्कुल ऑसम परफॉर्मेंस चाहिए तो आप इसको अपग्रेड कर लेना, टायर जो रिम का साइज़ है वो सेम रखना, सिर्फ टायर को अपग्रेड करना जो स्कॉर्पियो एन में साइज़ आता है two forty five sixty five R seventeen, जो सिर्फ विड्थ है वो उसकी ज़्यादा थोड़ी सी बढ़ जाएगी। उसके साथ उसका जो साइड वाला वो भी ऑटोमेटिकली उसकी रेशो जो है टू, टू फोर्टी फाइव की रेशो वो भी थोड़ी सी बढ़ेगी। उसमें आपको क्या कुशन ज़्यादा मिलेगा, जैसे आप छोटे मोटे गड्ढे वो उसमें बिल्कुल भी फील नहीं होगी। इसमें भी नहीं होते क्योंकि जो मिशलिन का टायर है आपको पता ही है, इसकी क्वालिटी ऑसम क्वालिटी है, बेस्ट टायर है मेरे अकॉर्डिंग। जो अगर कोई भी बंदा स्कॉर्पियो यूज़ कर रहा है तो मैं उसको बोलूँगा कि जो two sixty five, sixty five R seventy जो डलवा रहे हैं वो महा बेवकूफ़ी हो। देखो उससे क्या होता है, एक तो आपका जो गाड़ी का वीर एंड टीयर है वो बढ़ जाता है, ठीक है, हर चीज़ का वीर एंड टीयर बढ़ जाएगा। जैसे आपकी ब्रेकिंग होगी, स्टेबिलिटी उसमें नहीं मिलेगी। वो कहने को ठीक है अभी यार चौड़ा टायर है भाई, स्टेबिलिटी अच्छी मिलती है, उससे आपकी जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो भी इफेक्ट होती है, सेंटर ऑफ ग्रेविटी वो भी इफेक्ट होती है। तो जो जब आप टर्न करते हो हर चीज़ इफेक्ट होती है, आपका गाड़ी का पिकअप, एक्सेलेरेशन सब कुछ इफेक्ट करता है। तो टायर को लिमिट के अंदर ही अपग्रेड करना चाहिए। जैसे जो प्रोफेशनल है वो रिकमेंड करता है कि मैक्सिमम टू परसेंट इसको आप माइनस या प्लस मैक्सिमम टू परसेंट उसके अंदर ही होना चाहिए। तो ये था छोटा सा वीडियो, पार्ट टू अभी आएगा तो उसमें हम प्योर off roading करेंगे। तब तक आप चैनल के साथ बने रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, उससे थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है, आगे वीडियो बनाने का भी मन करता है। तो इसकी भी वीडियो आएगी हार्ले डेविडसन, इसकी बहुत लंबी कहानी है, बहुत से मैंने इशू फेस किए हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो उसके अलावा जो मेरी फेवरेट है वो खड़ी है, फोर्ड फ्री स्टाइल, डेढ़ लाख चल चुकी है वो। बस मैं उसको कभी नहीं बेचूंगा, ऐसी गाड़ी है, मुझे नहीं लगता कि उसका कोई कंपटीशन कोई गाड़ी कर सकती है। जिस प्राइस रेंज में वो आती थी और जो चीज़ ऑफ़र करती थी, जो ड्राइवेबिलिटी वो ऑफ़र करती थी, लाजवाब, ऑसम, कोई कंपैरिजन नहीं है, कोई भी कंपैरिजन नहीं है। थैंक यू, धन्यवाद भाई सबका। हेलो विल्सन।